हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल MRUDHAR ClASSES पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना 2021 के बारे में। अब ये योजना जो सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए ये लागू होगी। तो अब सरकारी नौकरी की तैयारी करने के लिए आपको पिचहत्तर हज़ार रुपये की को, कोचिंग फीस है जो कि सरकार देगी, जो इसमें I A S, R S, S I, NEET, J E, REET, G और पुलिस, एल डी सी, पटवार इत्यादि इन सभी परीक्षाओं के लिए सरकार आपको पिचहत्तर हज़ार रुपये तक की जो शैक्षणिक संस्थान है वहाँ पे फीस देने वाली। तो इस योजना के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना की विज्ञप्ति पर। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं परिपत्र सरकार ने जारी किया है। यहाँ पे इन्होंने बताया कि विभिन्न प्रोफेशनल कोर्स एवं प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए सबल प्रदान करने के बाबत में मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना के लिए जो दिशा निर्देश की प्रक्रिया है वो यहाँ पे दी गई। विभिन्न प्रोफेशनल कोर्स एवं नौकरी के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी उत्कृष्ट ढंग से करवाने एवं समान अवसर प्रदान करने के लिए जनजाति क्षेत्रीय विभाग, सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग तथा अल्पसंख्यक मामला मंत्रालय की कोचिंग योजना 2021-22 हेतु प्रारंभ की गई है। तो इसमें क्या होगा दोस्तों, आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो जिनके भी 50% या इससे ऊपर है 70% तक, तो उन्हों को ये योजना में फ़ायदा मिलेगा और उन्हों की मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो 10वीं और 12वीं के अंदर आपके 50% से ऊपर हैं तो फिर आप इस योजना के लिए एलिजिबल हैं। तो आपकी पहले मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, उसके बाद में जो पद जितने भी स्टूडेंटों को ये योजना का लाभ मिलेगा तो वो उन मेरिट के आधार पे मिलेगा। और इसके अंदर भी 50% है जो कि महिलाओं के लिए है, यानी लड़कियों के लिए 50% आरक्षण दिया गया है। इन्हों में 50% लड़के होंगे और 50% लड़कियां होंगी। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे आरक्षण दिया गया है। और इस योजना के तहत S C, S T, O B C, M B C, minority एवं ई वी एस के सभी छात्र छात्राएँ पात्र होंगे जिनके परिवार की आर्थिक आय आपकी आर्थिक आय आठ हज़ार आठ लाख प्रति वर्ष से कम है और जिनके माता-पिता राज्य सरकार के कार्मिक होने पे भी मैट्रिक्स लेवल 11 तक का वेतन प्राप्त करते हैं तो उन्होंने स्टूडेंट भी यहाँ पे शामिल है।
योजना के तहत विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी हेतु तैयारी के लिए व्यय की जाने वाली राशि और कोचिंग संस्थानों की अवधि और छात्र छात्राओं की न्यूनतम योग्यता क्या रहेगी वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे कि आप यूपीएससी या आयोजित करने वाली सीवी सिविल सेवा परीक्षा के लिए अगर आप कोचिंग में प्रतिष्ठित कोचिंगों में तैयारी करते हैं तो इसके लिए आपको पिछहत्तर हज़ार रुपये की राशि मिलेगी। उसके साथ में एक वर्ष की अवधि और स्नातक स्नातकोत्तर के अंतिम दो वर्षों के अध्ययनरत छात्र रहेंगे और कक्षा बारह में सत्तर प्रतिशत अंक हैं तो इसमें 200 स्टूडेंट की मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी अलग अलग कैटेगरी वाइज। तो इसकी लिंक जो पीडीएफ है वो मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वहाँ पे आप संपूर्ण देख सकते हैं। और अन्य संस्थानों के माध्यम से पचास हज़ार रुपये यहाँ पे एक वर्ष की रहेगी सेम कैटेगरी। और यहाँ पे आपकी स्नातक या स्नातक के अंतिम दो वर्ष में अध्ययन कर रहे हैं सेकेंड ईयर या फाइनल में कोई भी, तो आप पचास दस बारहवीं के अंदर आपके साठ प्रतिशत अंक होने चाहिए। आरपीएससी द्वारा आयोजित आरएस की अधीनस्थ सेवा बोर्ड की जो भी परीक्षाएं हैं उनके लिए यहाँ पे प्रतिष्ठित संस्थानों के लिए पचास हज़ार रुपये रखे गए रखे जाएंगे राशि के रूप में और एक वर्ष का समय दिया जाएगा कोर्स के लिए। स्नातक स्नातकोत्तर के अंतिम दो वर्षों के अध्ययन एवं कक्षा बारहवीं में पैंसठ प्रतिशत अंक होने चाहिए। 500 पद रहेंगे यहाँ पे, 500 स्टूडेंटों को मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। अगली है आरपीएससी द्वारा आयोजित सब इंस्पेक्टर, जिसमें सैंतीस सौ ग्रेड पे मिलता है और वर्तमान में मैट्रिक्स पे लेवल टेन उस पर लागू होता है, तो उन्हों के लिए बीस हज़ार रुपये जिसमें छः माह की अवधि रहेगी। और यहाँ पे स्नातक के अंतिम दो वर्षों तक और बारहवीं में आपके पचास प्रतिशत अंक न्यूनतम होने चाहिए और 800 विद्यार्थी की यहाँ पे मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। रीट परीक्षा के लिए जो पंद्रह हज़ार स्टूडेंट है उन पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे और चार माह का समय मिलेगा। यहाँ पे बीएड एसटीसी की हुई आपकी योग्यता होनी चाहिए, बारहवीं में पचास प्रतिशत होने चाहिए और पंद्रह सौ रुपये यहाँ पे पंद्रह सौ दोस्तों पोस्टें रखी गई है और उसमें से आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, जो कि आपकी दसवीं और बारहवीं की मार्कशीट के आधार पे। और इसमें भी पचास प्रतिशत स्टूडेंट वो महिलाएं होंगी। आरबीएससी द्वारा आयोजित परीक्षा में जैसे कि पटवारी है, कनिष्ठ सहायक है, ग्राम सेवक वगैरह है, तो इन सभी भर्तियों के लिए दस हज़ार रुपये कोचिंग के रूप में दिए जाएंगे और चार माह का समय मिलेगा।
यहाँ पे आपके बारहवीं में बारहवीं पास और आरसीआईटी या बारहवीं में अध्ययनरत भी रह सकते हैं। यहाँ पे कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए और त्रिस्तरीय कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो भी चलेगा। तो यहाँ पे आप स्नातक होनी ज़रूरी है। और यहाँ पे 1200 स्टूडेंट की मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। कांस्टेबल परीक्षा के लिए दसवीं पास है, दस हज़ार रुपये फीस के रूप में रहेंगे कोचिंग के और चार माह का समय यहाँ पे कोर्स का है, आठ सौ पोस्टें होंगी और उसके अंदर से मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। इंजीनियरिंग और मेडिकल प्रवेश के लिए यहाँ पे प्रतिष्ठित संस्थानों के लिए सत्तर हज़ार रुपये प्रति वर्ष है, दो वर्ष का कोर्स है तो आपको अलग अलग मिलेंगे प्रति वर्ष। और अन्य संस्थानों में पचहत्तर हज़ार रुपये पचपन हज़ार प्रति वर्ष रहेंगे। और यहाँ पे दसवीं में सत्तर प्रतिशत अंक होने ज़रूरी है, चार हज़ार पोस्टें रहेगी और अलग अलग कैटेगरी वाइज। प्रतिष्ठित संस्थानों के माध्यम से यहाँ पे क्लेट परीक्षा के लिए यहाँ पे चालीस हज़ार रुपये रहेंगे एक वर्ष में और दसवीं में सात प्रतिशत अंक होने चाहिए। तो इस प्रकार से अलग अलग कैटेगरी वाइज अलग अलग रहेगी और परीक्षा का जो रहेगा मेरिट का निर्धारण उक्त अंक तालिका के माध्यम से। यहाँ पे दसवीं और बारहवीं की जो भी आरबीएससी द्वारा जारी की गई मार्कशीट है, उन्हीं के प्रतिशत के आधार पे दसवीं बारहवीं के जो अंक मिले हैं उन्हीं के आधार पे मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और यहाँ पे कोचिंग, यहाँ पे प्रतिष्ठित संस्थानों की कोचिंग प्राप्त करने वाले छात्र छात्राओं और आवास इत्यादि के लिए यहाँ पे चालीस हज़ार रुपये अतिरिक्त राशि उपलब्ध करवाई जाएगी। बशर्ते उन्हें कोचिंग के लिए अपना आवास छोड़कर किसी अन्य शहर में कोचिंग के लिए आकर रहना पड़े। ये चालीस हज़ार अतिरिक्त राशि का व्यय संबंधित विभाग द्वारा किसी उद्देश्य के लिए किया जा सकता है। यदि विभाग द्वारा ऐसी कोचिंग के लिए आवास योज, आवास, भोजन इत्यादि की व्यवस्था की जा रही है। तो आप कहीं दूसरे शहर में जाकर के तैयारी करना चाहते हैं तो आपको चालीस हज़ार रुपये अतिरिक्त मिलेंगे, जो कि आपका रूम का भाड़ा है और आपके खाने के वगैरह, वो आपको चालीस हज़ार रुपये अतिरिक्त दिए जाएँगे कोचिंग के अलावा। इसमें जिनका भी नंबर आ जाता है मेरिट में उन्हें मिलेगा। और प्रतिष्ठित संस्थानों का तात्पर्य क्या होगा कि यूपीएससी द्वारा आयोजित जिसमें कम से कम तीन सिलेक्शन उसने पाँच वर्षों में दिए हैं ना, तीन विद्यार्थियों का चयन भी हुआ है नहीं तीन सौ स्थानों में। प्रथम तीन सौ स्थानों का मतलब एक से लेकर तीन सौ स्थानों में तीन विद्यार्थी उन्हों के आए होने चाहिए, वो प्रतिष्ठित संस्थान के रूप में मानी जाएगी। तो इस प्रकार से ये रहेगी और उन्होंने आपको जो आरक्षण के हिसाब से यहाँ पे दिया जाएगा, जो मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। तो इस प्रकार से ये टेलीग्राम पे मैं डाल दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।